दोस्तों, इस वीडियो में हम एक्सिस बैंक के एक ऐसे क्रेडिट कार्ड के बारे में डिस्कशन करेंगे जो एक तरह से बेस्ट है अगर मैं बात करूँ कैशबैक की कैटेगरी में। अब इस क्रेडिट कार्ड की बात करें तो इस क्रेडिट कार्ड का नाम है एक्सिस बैंक का flipkart credit card. इस वीडियो में मैं आपको इसका अप्लाई करने का पूरा का पूरा प्रोसेस भी बताऊँगा। एक बार मैं आपको स्क्रीन पर भी दिखाता हूँ ये सारा का सारा प्रोसेस की कैसे अप्लाई करना है, कहाँ क्लिक करना है, ये सारा कुछ बताऊँगा, लेकिन ये हम देखेंगे वीडियो के अंत में। देखो, जिस क्रेडिट कार्ड के लिए जब हम अप्लाई कर रहे हैं, सबसे पहले उसके मेरे को फीचर्स तो पता होने चाहिए। और हाल फिलहाल इस जो ये जो एक्सिस बैंक का flipkart credit card है, इसके अंदर दो बड़े बड़े बदलाव भी किए गए हैं। तो इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि पहले क्या फीचर्स देता था और अब कौन कौन से इसमें चेंजेस करें, थोड़ी सी इसके अंदर जो है डिवेल्युएशन की गई है, और कुल मिला के ये देखेंगे कि क्या ये क्रेडिट कार्ड, मतलब एक तरह से पहले इसके पूरे फीचर्स को देखेंगे, फिर देखेंगे कि ये क्रेडिट कार्ड बेस्ट है या इसकी तुलना में कोई और भी क्रेडिट कार्ड। तो सारे के सारे फीचर्स के एक तरह से फीचर्स को देखेंगे, और अगर आपको लगता है कि आपके लिए क्रेडिट कार्ड बेस्ट है तो इसका जो अप्लाई करने का लिंक है वो भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। अब देखो, Axis bank Flipkart credit card की बात करें तो सबसे पहला इसका जो मोटा मोटा फीचर है ना, वो ये बोलता है कि आप अगर कोई भी सामान खरीदते हो फ्लिपकार्ट पे जाके, ऑनलाइन फ्लिपकार्ट पे जाके, फ्लिपकार्ट की चाहे ऐप से खरीदो या फिर फ्लिपकार्ट वेब पे जाके खरीदो, कोई भी सामान अगर आप फ्लिपकार्ट से खरीदते हो तो आपको सीधा सीधा पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा। पहले ये बोलते थे कि चाहे फ्लिपकार्ट से खरीदो चाहे मिंत्रा से खरीदो, कहीं से मर्जी खरीदो, फ्लिपकार्ट और मिंत्रा पे आपको पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन अब इन्होंने मिंत्रा के साथ काटा मार दिया, अब मोटा मोटा सिर्फ यही रह गया कि फ्लिपकार्ट से अगर आप कोई भी सामान खरीदोगे तो आपको सीधा सीधा पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा। अब चाहे आप एक लाख का सामान खरीदते हो तो पाँच हज़ार का कैशबैक मिलेगा, या फिर चाहे आप एक करोड़ का सामान खरीदो तो आपको जो है पाँच परसेंट का कैशबैक यानी पाँच लाख रुपए का कैशबैक मिल जाएगा। तो इसकी कोई भी अपर लिमिट नहीं है, चाहे दस करोड़ का सामान खरीद लो तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा ही मिलेगा। जैसे कई दूसरे क्रेडिट कार्ड्स होते हैं ना कि एक लिमिट लगा देते हैं कि जी आपको महीने में जो है हज़ार रुपये का ही ज़्यादा से ज़्यादा कैशबैक मिलेगा। इसकी अच्छी बात यह है कि फ्लिपकार्ट से जितना मर्जी सामान खरीद लो, कोई भी अपर लिमिट नहीं है। ठीक है जी, फ्लिपकार्ट पे पाँच परसेंट का कैशबैक मिल रहा है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन इसकी एक टर्म एंड कंडीशन ये है कि जैसे आप आज की डेट में मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी लगा दिया, जब आप फ्लिपकार्ट पे जाओगे तो यहाँ पे जब इस वाले सेक्शन में जाओगे ना, यहाँ पे एक आएगा फ्लाइट एंड होटल। ऐसे ही एक फ्लिपकार्ट की अलग से ऐप है फ्लिपकार्ट हेल्थ करके। तो ये बोलता है कि अगर आप फ्लिपकार्ट से, यानी फ्लिपकार्ट पे जाके फ्लाइट की बुकिंग, होटल की बुकिंग या फिर फ्लिपकार्ट से जाके कोई मेडिसिन वेडिसिन एक तरह से अपने लिए ऑर्डर करते हो तो इस पर पाँच परसेंट का कोई भी आपको कैशबैक नहीं मिलेगा। इवन इसके ऊपर आपको एक एक रुपये का भी कैशबैक नहीं मिलेगा। यानी कहने का मतलब तीन चीज़ें पकड़ लो, फ्लाइट, होटल और मेडिसिन। ये अगर आप फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करते हो तो इस पर आपको कोई भी कैशबैक नहीं मिलेगा। पहले आ, क्या बोलते हैं, फ्लाइट और होटल के ऊपर ये बोलते थे कि डेढ़ परसेंट का कैशबैक देंगे, यानी फ्लिपकार्ट पहले बोलते थे, ठीक है, मैं आपको बस बता रहा हूँ फीचर में क्या क्या चेंजेस हुए हैं। तो पहले ये बोलते थे कि अगर आप फ्लिपकार्ट पे जाके, वैसे पाँच परसेंट हर चीज़ पे मिलता है, पहले ये बोलते थे फ्लिपकार्ट पे जाके अगर आप फ्लाइट या होटल की बुकिंग करोगे तो पाँच परसेंट नहीं देंगे, हम आपको सिर्फ डेढ़ परसेंट देंगे। लेकिन अब ये डेढ़ परसेंट भी हटा दिया और इन्होंने बोल दिया कि अब इन तीन चीज़ों के ऊपर कोई भी आपको कैशबैक नहीं मिलेगा। तो अभी तक हमारे कहानी ये, ये वाली कहानी हमें समझ आ गई कि फ्लिपकार्ट पर जाके अनलिमिटेड पाँच परसेंट का कैशबैक मुझे मिलेगा। इसके अलावा इनके कुछ ना पार्टनर ब्रांड्स हैं जो कि है, एक पहला है क्लियर ट्रिप, दूसरा है क्योरफिट, तीसरा है पीवीआर, फिर है स्विगी, टाटा प्ले और ऊबर।
ये बोलते हैं कि इन पार्टनर ब्रांड्स पे जाके अगर आप कोई भी सामान खरीदते हो तो हम आपको अनलिमिटेड चार परसेंट का कैशबैक देंगे। यानी फ्लिपकार्ट पे अनलिमिटेड कोई भी सामान खरीदोगे पाँच परसेंट का, इन पार्टनर ब्रांड्स के साथ कोई भी सामान खरीदोगे इस एक्सिस बैंक के क्रेडिट कार्ड से अगर पेमेंट करोगे तो चार परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक मिलेगा। ठीक है जी, ये भी बहुत अच्छी बात है। इसके अलावा ये बोलते हैं कि इसके अलावा कहीं पर भी कोई भी खर्चा करोगे तो आपको जो है फिर डेढ़ परसेंट का कैशबैक मिलेगा। तो ये सारे के सारे इसके मोटे मोटे फीचर्स हैं। अच्छा <coughs> सॉरी, यहाँ पे मैंने ये सारे स्क्रीनशॉट्स लगा दिए हैं। ये बोलते हैं कि अगर कोई भी खर्चा कर <coughs> सॉरी, कोई भी खर्चा करते हो फ्यूल पे, यानी पेट्रोल वेट्रोल डलवाया, उस पर कोई कैशबैक नहीं मिलेगा। अगर कोई भी गिफ्ट कार्ड खरीदते हो फ्लिपकार्ट पे जाके, देखो मिंत्रा की तो चलो कहानी ही खत्म हो गई, फ्लिपकार्ट पे कोई भी गिफ्ट कार्ड खरीदते हो तब भी कोई कैशबैक नहीं मिलेगा। किसी भी सामान की ईएमआई अगर बनवा लेते हो तो उस केस में भी ये मत सोचना कि फ्लिपकार्ट से सामान खरीदा है, ईएमआई बनवा ली, कोई कैशबैक मिलेगा, नहीं मिलेगा, कोई भी कैशबैक नहीं मिलेगा। इवन कई लोग क्या करते हैं, पहले सामान मंगा लेते हैं और फिर एक बार में पेमेंट कर देते हैं, सामान आपके पास आ गया, बाद में फिर उसकी ईएमआई बनवा लेते हैं। तो ये बोलते हैं कि ईएमआई पहले बनाओ या सामान डिलीवर होने के बाद बनाओ, उस केस में भी कोई भी कैशबैक आपको नहीं मिलेगा। ठीक है जी, अगर मान लो आप ये करते हो कि एक्सिस बैंक क्रेडिट कार्ड से फ्लिपकार्ट के वॉलेट में पैसा डाल देते हो और ये बोलते हो कि फ्लिपकार्ट पे ट्रांजैक्शन हुई है, वॉलेट लोडिंग पे भी कोई भी कैशबैक नहीं मिलेगा। किसी दूसरे क्रेडिट कार्ड के आउटस्टैंडिंग बिल भरते हो, कोई कैशबैक नहीं मिलेगा। अच्छा जी, ये वही चीज़ होगी कि एक तरह से दूसरे किसी के भी भरते हो तो कोई भी आपको जो है कैशबैक नहीं मिलेगा। तो पहले सिर्फ इन चीज़ों के ऊपर कैशबैक नहीं मिलता था, अब ये चार चीज़ें और ऐड कर दी गई हैं कि अगर आप रेंट पेमेंट करते हो तब भी कोई कैशबैक नहीं मिलेगा। इंश्योरेंस की अगर आप पेमेंट करते हो, जैसे मान लीजिए मेरा इंश्योरेंस है, हेल्थ इंश्योरेंस है, इसको मेरे को रिन्यू करना है, मैं सोचता हूँ अपने क्रेडिट कार्ड से कर दूंगा और मैं सोचूं कि मेरे को डेढ़ परसेंट का कैशबैक मिल जाएगा, नहीं मिलेगा, एक रुपये का भी कैशबैक आपको नहीं मिलेगा। ऐसे ही अगर मैं पानी का बिल, बिजली का बिल, ये जो भी है गैस सिलेंडर, मोबाइल रिचार्ज वगैरह वगैरह करता हूँ, इस पर भी मेरे को कोई भी कैशबैक नहीं मिलेगा। ये नई लिमिटेशंस इन्होंने ऐड की है। इसके अलावा एजुकेशनल सर्विसेज के ऊपर भी कोई कैशबैक नहीं मिलेगा। अब एजुकेशनल सर्विसेज में सब कुछ आ गया। ऑनलाइन अगर आप कोई कोर्स खरीद रहे हो या फिर स्टेशनरी का सामान खरीद रहे हो, खरीद रहे हो, स्कूल बैग्स वगैरह, तो एजुकेशन के इर्द गिर्द जो भी आपके खर्चे हैं इसके ऊपर भी आपको अब कोई भी कैशबैक नहीं मिलेगा। मैंने यहाँ पे प्रॉपर एमसीसी कोड्स भी लगा दिए हैं सबके, ठीक है। ये जितने भी एमसीसी कोड हैं इनके ऊपर कोई भी कैश, मतलब कहने का मतलब ये है कि ये जो सारी चीज़ें मैंने लिखी थी ये छोटे शब्दों में लिखी थी, डिटेल में ये सारे एमसीसी कोड के साथ लिख दिया है। इन सारी की सारी चीज़ों का आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। इसके ऊपर अब आपको कोई भी कैशबैक नहीं मिलेगा एक्सिस बैंक फ्लिपकार्ट से, ठीक है जी। अच्छा, एक ना welcome benefit की बात करते हैं। पहले बड़ा बड़ा लिखा होता था जब हम एक्सिस बैंक फ्लिपकार्ट लेते थे कि जैसे ही आप ये क्रेडिट कार्ड लोगे ना आपको ग्यारह सौ रुपये के welcome benefit मिलेंगे। पहला तो ग्यारह सौ को तीन भाग में तोड़ रखा था, पाँच सौ रुपये का फ्लिपकार्ट का वाउचर मिलता था, पाँच सौ रुपये का मिंत्रा का मिलता था और सौ रुपये का वाउचर मिलता था स्विगी के लिए। अब मिंत्रा के साथ तो इन्होंने काटा ही मार दिया, इसलिए अब बड़ा बड़ा लिखा होता है कि welcome benefit छः सौ रुपये के। तो पहले ग्यारह सौ रुपये के मिलते थे, अब छः सौ रुपये के आपको welcome benefit मिलेंगे। इसके अंदर फ्लिपकार्ट का आपको एक पाँच सौ रुपये का वाउचर मिलेगा, लेकिन इसकी टर्म एंड कंडीशन ये है कि जिस दिन आपके पास ये क्रेडिट कार्ड आ जाएगा उसके तीस दिन के अंदर अंदर आपको एक ट्रांजैक्शन करनी जरूरी है अपने क्रेडिट कार्ड से। जैसे ही आप वो ट्रांजैक्शन करोगे तो एक कोड आपके मोबाइल फोन पे आ जाएगा, वो कोड जो है वो फ्लिपकार्ट का कोड होगा, एक तरह से वाउचर होगा। और जिस दिन आपके पास ये वाउचर आएगा, ठीक है, मतलब एक तरह से जिस दिन, मतलब कहने का भाव ये है कि पहले तीस कार्ड एक्टिवेट होते हैं, तीस दिन के अंदर अंदर आपको एक ट्रांजैक्शन करनी है, फ्लिपकार्ट का एक वाउचर मिल जाएगा आपको पाँच सौ रुपये का, और ये वाउचर अगले ट्वेल्व मंथ्स के लिए आपके लिए पास वैलिड रहेगा, ठीक है। तो ये पाँच सौ रुपये का वाउचर यहाँ मिलेगा और एक सौ रुपये का वाउचर मिलेगा आपको स्विगी का। वो जो उसका कोड है वो एक्सिस बैंक ने दे ही रखा है, ये ये जो लिखा हुआ है ना एक्सिस एफ के न्यू, ये वाला कोड आप जब वहाँ पे डालोगे ना स्विगी पे, तो जब आपका कार्ड एक्टिवेट हो जाएगा तो सौ रुपये का आपको वहाँ डिस्काउंट मिल जाएगा। अच्छी बात यह है कि अठारह साल का अगर कोई स्टूडेंट भी है, स्टूडेंट इन the sense मतलब कोई कमा रहा है, I T R Y T R तो देखो लगेगी, ऐसा नहीं मैं कहूँगा कि सिबिल जीरो है तो आपको क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा, मैं गलत बात नहीं कहूँगा, ठीक है। लेकिन अगर आप एटीन ईयर्स के हो, बिजनेस कर रहे हो या जॉब आपने स्टार्ट कर दी है, तो एक तरह से अच्छी बात यह है कि अठारह साल का भी व्यक्ति अप्लाई कर सकता है। नहीं तो बहुत सारे बहुत सारे ऐसे क्रेडिट कार्ड्स हैं जिसकी मिनिमम एज इक्कीस साल या कईयों की तो तेईस साल भी होती है। तो इसमें एलिजिबिलिटी अठारह से लेकर सत्तर साल का कोई भी अप्लाई कर सकता है। फीस ना के बराबर है, पाँच सौ रुपये आपकी ज्वाइनिंग फीस है। देखो पाँच सौ ज्वाइनिंग है, welcome benefit छः सौ आपको मिल ही जाएगा। तो फीस एक तरह से ज्वाइनिंग ना के बराबर ही पकड़ लो। साल भर की जो फीस है, फिर एनुअल फीस पाँच सौ रुपये देनी पड़ेगी। ये आपकी माफ़ हो सकती है अगर आप पूरे साल भर में साढ़े तीन लाख रुपये का खर्चा कर लेते हो, तो ये वाली फीस आपकी जो है माफ़ हो जाएगी। कैश विड्रॉ कभी भी मत करना क्रेडिट कार्ड से, क्योंकि ऐसा करने पे ढाई परसेंट लगेगा आपको। मतलब अगर आपने एक लाख रुपया कैश निकाल लिया तो पच्चीस सौ रुपये कट जाएंगे। और एक तरह से अगर मान लो पाँच सौ रुपये कैश निकाला तो ये मत सोचना इसका ढाई परसेंट कटेगा, ये बोलते हैं कि मिनिमम पाँच सौ रुपये तो कटेंगे ही कटेंगे, ठीक है जी। इसके बाद चार कॉम्प्लीमेंट्री एयरपोर्ट लाउंज के एक्सेस मिल जाते हैं साल भर साल भर में, ठीक है। तो मतलब हर क्वार्टर में आपको एक डोमेस्टिक एयरपोर्ट लाउंज का एक्सेस मिल जाएगा। ये उसकी लिस्ट है और ये कि कौन कौन से जो एयरपोर्ट्स है और उनके कौन कौन से लाउंजेस हैं जिसका एक्सेस आपको मिलता है, तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है जी। और आगे बढ़ते हैं, उसके बाद फ्यूल सरचार्ज वेवर वन परसेंट का, ये लगभग हर क्रेडिट कार्ड दे देता है, तो इसमें कुछ खास बात नहीं है। मिनिमम चार सौ से लेकर चार हज़ार के बीच में ट्रांजेक्शन होनी चाहिए। और डाइनिंग डिलाइट्स के अंदर ये बोलते हैं कि एक ना ईजी डिनर करके एक कंपनी है, ठीक है। इसमें वही चीज़ है कि जैसे हम सीधा होटल में चले जाते हैं, खाना खा लेते हैं, ईजी डिनर को से अगर आप एडवांस में बुक कर लोगे कि हाँ जी फलाना फलाना ढाबा है या फिर कोई भी अच्छा सा रेस्टोरेंट है, वहाँ मेरे को रात को मैं मेरी टेबल बुक कर दो, तो होता क्या है कि जो भी बिल आएगा वो कहेगा जी पंद्रह परसेंट उस पर आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो इसके लगभग लगभग ईजी डिनर के ये बोलते हैं कि दस हज़ार से ज़्यादा हमारे पार्टनर रेस्टोरेंट्स है भारत के अंदर, तो आप अपने शहर में देख लेना, इस क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करोगे तो पंद्रह परसेंट तक आपको डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप आ, खाने वाने की बुकिंग जो है ईजी डिनर से जाकर के करते हो, ठीक है। ये कुछ पेनल्टीज़ हैं, अगर मान लो आपका पेमेंट जो है वो टाइम पर नहीं करते तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और अगर मान लो क्रेडिट कार्ड को लिमिट से ज़्यादा यूज़ कर लोगे तो ढाई परसेंट उसके ऊपर जो है टू पॉइंट फाइव परसेंट की पेनल्टी लगेगी, ठीक है। तो ये सारे के सारे हमने फीचर्स देख लिए। ओवरऑल कंक्लूजन की बात करूं तो बहुत अच्छा क्रेडिट कार्ड है, ठीक है। मतलब पाँच सौ रुपये इसकी फीस है और अगर आपके खर्चे फ्लिपकार्ट पे हैं और जो उसके सात आठ पार्टनर ब्रांड्स हैं, ठीक है, उस पर हैं, तो बहुत ही अच्छा क्रेडिट कार्ड है। अच्छा मैं सिर्फ इसलिए कह रहा हूँ कि अपर लिमिट नहीं है, मतलब ये ऐसे रोने नहीं रो रहे कि भाई हम हज़ार रुपये ही ज़्यादा से ज़्यादा कैशबैक देंगे। कुछ कुछ होते हैं ना तीन सौ रुपये ही महीने में ज़्यादा से ज़्यादा कैशबैक मिलेगा, ये नहीं। ये बोलते हैं भाई चाहे एक करोड़ का सामान मंगा लो, इसका पाँच परसेंट यानी पाँच लाख रुपये हम आपको दे देंगे एज ए कैशबैक। तो इस लिहाज में अच्छा क्रेडिट कार्ड है, कोई फलाने X Y Z hidden charges भी नहीं है। जो सारी तस्वीर थी, जो चेंजेस थे, वो सारे के सारे मैंने आपके सामने रख दिए। अब एक बार फटाफट से देख लेते हैं कि इसका जो अप्लाई करने का प्रोसेस है वो क्या है। अच्छा, अप्लाई करने का प्रोसेस देखें उससे पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि हमारा एक और चैनल है जिसका नाम है फोकस पाथ करके, ठीक है। मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा, यहाँ पे भी हम सेम ऐसी ही बैंकिंग की सारी वीडियोस डालते रहते हैं, तो मैं आपसे ये भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप प्लीज़ इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आपको यहाँ पे भी बैंकिंग के हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग रही है तो प्लीज़ इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो चलो अब एक बार फटाफट से प्रोसेस देखते हैं कि कैसे घर बैठे बैठे Axis bank Flipkart credit card के लिए हम अप्लाई कर सकते हैं। अब Axis bank Flipkart credit card को अप्लाई करने का जो लिंक है वो मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। जैसे ही उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। अब यहाँ पे सबसे पहले ये पूछ रहे हैं कि क्या आप एग्जिस्टिंग कस्टमर हो एक्सिस बैंक के, तो अगर आपका कोई भी अकाउंट या ऑलरेडी कोई दूसरा क्रेडिट कार्ड है या एक्सिस बैंक के साथ आपका कोई भी रिलेशन है तो ये सिलेक्ट कर लेंगे। मेरा जैसे कोई भी रिलेशन नहीं है, ना मेरे पास एक्सिस बैंक का कोई कार्ड है, ना कुछ भी नहीं है, ना अकाउंट है, तो मैं यहाँ पे नो के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लूंगा। अब यहाँ पे नो के ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पेज पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। यहाँ पे सबसे पहले ये बोल रहा है कि आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपको अपने पैन कार्ड का नंबर एंटर करना है। फिर उसके बाद आपको अपने पिन कोड को जहाँ पे भी आप रहते हो वहाँ का पिन कोड डालना है। ये मैं प्रोसेस आपको लैपटॉप पे करके बता रहा हूँ। अगर आप मोबाइल में करोगे, क्रोम ब्राउजर खोलोगे तब भी सेम यही सारे की सारी चीज़ें आपको दिखेंगी, ठीक है। तो मैं लैपटॉप पे इसलिए कर रहा हूँ ताकि बड़ा बड़ा स्क्रीन पे आसानी से आपको दिख जाए, ठीक है जी। फिर पिन कोड एंटर करना है जहाँ पे भी आप रहते हो, साल भर में कितना पैसा कमाते हो, यहाँ पे नेट एनुअल इनकम में आपको एंटर करना है। ये as it is captcha code आपको एंटर करना है जो आपको दिखाई दे रहा है। उसके बाद सिंपली आपको फिर नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फिर नेक्स्ट पेज पर कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। यहाँ पे सबसे पहले ये पूछ रहा है कि जो आपके आधार कार्ड में जो भी नाम लिखा है, एज it is spelling भी ठीक होनी चाहिए, वो नाम आपको यहाँ पे एंटर करना है। फिर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है जो भी आधार कार्ड पे लिखी हुई है। फिर यहाँ पे टाइटल में मिस्टर मिसेज जो भी है वो सेलेक्ट करना है, जेंडर सेलेक्ट करना है, ये ऑटोमेटिक आ जाएगा जेंडर। यहाँ पे फिर बोल रहा है कि name on name desired on card, card पे क्या नाम आप चाहते हो अपना, तो जो भी आपका नाम है बस वही यहाँ पे एंटर कर देना। फिर आपको अपनी मदर का नेम एंटर करना है। नीचे फादर या स्पाउस का नाम, यानी अगर मैरिड हो तो पत्नी का नाम भी डाल सकते हो या फिर फादर का नाम भी डाल सकते हो, ठीक है जी। उसके बाद मैरिटल स्टेटस में मैरिड हो तो मैरिड, अनमैरिड हो तो अनमैरिड। नीचे ना एड्रेस की डिटेल पूछ रहा है। अब यहाँ पे आपको अपने दोनों एड्रेस डालने हैं। ये बोल रहा है कि रेजिडेंस एड्रेस भी डालना है, ऑफिस एड्रेस भी डालना है। अगर मान के चलो आप कहीं पे जॉब ही नहीं करते या आपकी कोई दुकान वुकान कुछ भी नहीं है, ठीक है, आप घर पे ही रहते हो भाई, मान मान के चलते हैं, तो दोनों एड्रेस डालने ज़रूरी है। आप ऑफिस वाले एड्रेस को ब्लैंक नहीं छोड़ सकते, तो दोनों को सेलेक्ट करके अपने घर का ही आप एड्रेस डाल देना, दोनों को सेम एड्रेस डालना ज़रूरी है। फिर नीचे बोल रहा है कि आप अपना where would you like to receive your card, आप अपना कार्ड कहाँ पे चाहते हो कि रिसीव हो, यानी अगर आप uh, जो Axis bank Flipkart credit card है वो अगर अप्रूव हो गया तो वो आप कहाँ चाहते हो, तो यहाँ पे आपको सिंपली रेजिडेंस सेलेक्ट करना है कि मेरे घर वाले एड्रेस पे आप इसको डिलीवर कर देना। उसके बाद नीचे सिंपली आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है। ईमेल आईडी एंटर करने के बाद फिर आपको सिंपली नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अगले पेज पे कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। ये बोल रहा है कि आप सैलरीड हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हो, तो जिसके लिए मैं अप्लाई कर रहा हूँ वो सैलरीड है, तो मैं यहाँ सैलरीड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लूंगा। ठीक है, हमने यहाँ सैलरीड सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद ये बोल रहा है कि आपकी एनुअल इनकम कितनी है, साल भर में आप कितना पैसा कमाते हैं, तो हम यहाँ पे ये एंटर कर देंगे। फिर ये बोल रहा है कि आपके एम्प्लॉयर का सेक्टर क्या है, कि पब्लिक लिमिटेड है, जहाँ आप जॉब करते हो वो पब्लिक लिमिटेड है, प्राइवेट लिमिटेड है, तो जहाँ पे भी आप जॉब करते हो अपने हिसाब से आप अपने सेक्टर को सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद ये नीचे ऑक्यूपेशन कोड में ऑलरेडी दिखाई रहा है। सोर्स ऑफ फंड में सिंपली क्योंकि मैं जिसके लिए अप्लाई कर रहा हूँ वो सैलरी है, तो ये सैलरी ही दिखा रहा है, तो नीचे मैं सैलरी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद ये बोल रहा है कि टाइप ऑफ इंडस्ट्री क्या है, तो जो जो भी डिटेल दिखा रहा है कि आप जो जहाँ जॉब करते हो उसकी इंडस्ट्री क्या है, अभी एडवर्टाइजिंग मीडिया है, बैंकिंग है, जो भी जिस जो भी जिस भी इंडस्ट्री में आप काम करते हो वो यहाँ पे आप आसानी से सेलेक्ट कर लेना। फिर उसके बाद आपको अपनी कंपनी का नाम डालना है। फिर टेन्योर पूछ रहा है कि कितना साल हो गया आपको इस कंपनी में काम करते हुए, और टोटल वर्क एक्सपीरियंस इस कंपनी में कितने टाइम हो गया, उसमें तो डालोगे टेन्योर इन करंट जॉब। मान लो मेरे को फिलहाल जहाँ मैं काम कर रहा हूँ वहाँ मान लो दो साल हो गए, तो मैं यहाँ दो डाल दूंगा। और टोटल मेरे को एक्सपीरियंस अगर मान लो लाइफ में पाँच साल का है जॉब का, तो ये टोटल वर्क एक्सपीरियंस में पाँच डाल दूंगा। ये सब कुछ डालने के बाद फिर आपको नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अगले पेज पे ये आपसे कार्ड्स पूछ रहा है। अब यहाँ पे एक्सिस बैंक के सारे के सारे कार्ड्स ये शो कर रहा है, तो जो भी क्रेडिट कार्ड आपको चाहिए, जैसे हाल फिलहाल हमें तो अभी एक्सिस बैंक का flipkart credit card चाहिए, तो बाकी भी ये कार्ड शो कर रहा है। कभी भविष्य में अगर आपको मान लो दूसरा भी क्रेडिट कार्ड चाहिए तो प्रोसेस ये सबका सेम ही है। यहाँ पे मैं यहाँ पे आपको एक आगे की तरफ एरो का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस एरो के ऑप्शन पे मैं क्लिक करता जाऊंगा, तो जैसे ही यहाँ पे क्लिक करूंगा फिर मेरे सामने ये एक्सिस बैंक का फ्लिपकार्ट वाला क्रेडिट कार्ड आ गया। अब यहाँ पे जिसके ऊपर भी मैं कर्सर रखूंगा उस क्रेडिट कार्ड को मैं सेलेक्ट कर लूंगा, और क्रेडिट कार्ड सेलेक्ट करने के बाद जैसे अब हम Axis bank Flipkart credit card के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे मैं फ्लिपकार्ट वाले क्रेडिट कार्ड के ऊपर जो है कर्सर रख दूंगा। उसके बाद सिंपली मेरे को फिर नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब नेक्स्ट के ऑप्शन पर जैसे ही मैं क्लिक करूंगा ये नेक्स्ट पेज पर ले जाएगा। नेक्स्ट पेज पर वेरिफिकेशन के लिए मेरे मोबाइल फोन पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी मैं यहाँ पे एंटर करूंगा। नीचे I agree ये जो टर्म एंड कंडीशन वाला पेज है इस पे इसके चेक बॉक्स को सेलेक्ट करूंगा और फाइनली फिर मैं नीचे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा। ये करने के बाद नेक्स्ट पेज पर मेरे सामने जो है एक रेफरेंस नंबर जनरेट हो जाएगा और लगभग लगभग चौबीस घंटे के अंदर अंदर आपके पैन कार्ड को वेरीफाई करके सारी चीज़ें वेरीफाई करके एक्सिस बैंक की तरफ से आपको एक कॉल आ जाएगा। अगर आपका पैन कार्ड एकदम सुटेबल है, सारी की सारी चीज़ें ठीक हैं, तो लगभग एक हफ्ते के अंदर अंदर आपको जो है एक्सिस बैंक का फ्लिपकार्ट वाला क्रेडिट कार्ड आपके घर पे डिस्पैच कर दिया जाएगा। बाकी इन केस अगर आपका फिर भी कुछ डाउट है तो नीचे आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.